दोस्तों व्हाट्सएप के अंदर आपको एक फीचर देखने को मिलता है रीड रिसिप्ट। अगर आप लोग इसको ऑफ कर देते हैं और उसके बाद अगर आपको व्हाट्सएप के ऊपर कोई भी मैसेज करता है और आप लोग उस मैसेज को रीड कर लेते हैं, फिर भी किसी को पता नहीं चलता कि आपने उस मैसेज को रीड किया या फिर नहीं। तो यही सेम काम आप लोग messenger के ऊपर भी कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि messenger के ऊपर कोई भी आपको मैसेज करे और आप उस मैसेज को रीड कर लें, फिर भी सामने वाले पर्सन को पता ना चले कि आपने मैसेज को रीड किया या फिर नहीं, तो यह काम आप लोग messenger के ऊपर भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको बैक आ जाना और आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना। उसके बाद आपको सर्च बार पर क्लिक करना और आपको टाइप करके सर्च करना messenger. जैसे आप लोग messenger टाइप करके सर्च करेंगे तो messenger एप्लीकेशन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको messenger को अपडेट कर लेना। यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको अपडेट के ऊपर क्लिक करके आपको messenger को अपडेट कर लेना। messenger को अपडेट करने के बाद आपको messenger को ओपन कर लेना। अब जैसे ही आप लोग messenger को ओपन करेंगे तो आपने जितने लोगों से चैट किया होगा सभी लोगों का चैट आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको चैट के ऊपर क्लिक करना। उसके बाद आप जिनका भी चैट रीड करना चाहते हैं उनका चैट आपको ओपन कर लेना। जैसे कि यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर पे आपको एक चैट दिख रहा होगा, मैं चाहता हूँ कि मैं इनका चैट रीड कर लूँ फिर भी इनको पता ना चले, तो यहाँ पर मैं इनका चैट ओपन कर लेता हूँ। तो जिनका भी आप चैट रीड करना चाहते हैं उनका चैट आपको ओपन कर लेना। ऊपर आपको आई का बटन देखने को मिलेगा, आपको आई वाले बटन पर क्लिक कर देना। और आप लोग चाहे तो यहाँ पर आपको नाम देखने को मिलेगा, आप लोग चाहे तो नाम के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब आपको थोड़ा नीचे आना और जैसे आप लोग थोड़ा नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीड रिसिप्ट। आपको रीड रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करना और ऊपर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा शो रीड रिसिप्ट, आपको इसको ऑफ कर देना, ठीक है। यहाँ पर ये ऑन होगा, आपको इसको ऑफ कर देना। अब बैक आ जाना। बैक आने के बाद जो आपका काम है, आपका काम कंप्लीट हो चुका। अब ये पर्सन अगर messenger के ऊपर हमें जो है नेक्स्ट टाइम मैसेज करते हैं और उस मैसेज को अगर मैं रीड कर लेता हूँ तो इनको पता नहीं चलेगा कि हमने मैसेज को रीड कर लिया। तो इस तरीके से आप किसी का भी चैट रीड कर सकते हैं और उनको पता नहीं चलेगा। तो अभी सिर्फ एक चैट पे अप्लाई हुआ, ठीक है। अगर आप सभी चैट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो सभी चैट पे अप्लाई करने के लिए आपको ऊपर थ्री लाइन देखने को मिलेगा, आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना। उसके बाद आपको सेटिंग का आइकन देखने को मिलेगा, आपको सेटिंग वाले आइकन के ऊपर क्लिक करना। अब आपको थोड़ा नीचे आना और जैसे आप लोग थोड़ा नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्राइवेसी या सेफ्टी, आपको प्राइवेसी या सेफ्टी के ऊपर क्लिक करना। अब आपको थोड़ा नीचे आना और नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीड रिसिप्ट, आपको रीड रिसिप्ट के ऊपर क्लिक करना और आपको इसको ऑफ कर देना, ठीक है। उसके बाद आपको messenger के ऊपर कोई भी मैसेज करेगा और आप लोग उस मैसेज को रीड कर लेते हैं तो फिर भी किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने मैसेज को रीड कर लिया। तो सभी चैट पर ये जो है अप्लाई हो चुका है। तो इस तरीके से आप चाहे तो सिर्फ एक चैट पर भी अप्लाई कर सकते हैं और आप चाहे तो सभी चैट पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये video पसंद आएगा। video पसंद आए video को लाइक कर दीजिए। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो नीचे आपको सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो उसके बगल में बेल का आइकन देखने को मिलेगा उस पर क्लिक करके ऑल पर चलिए ताकि नए नए वीडियो देख पाए सबसे पहले।